S T E T मामला अब काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ते हुए नज़र आ रहा है। कभी रिजल्ट में जब रिजल्ट निकलता है तो एक्ट्रेस का फ़ोटो लगाया जाता है और एक्ट्रेस को पास कर दिया जाता है। साउथ की एक्ट्रेस का फ़ोटो के साथ रिजल्ट पब्लिश हुआ था। अब कल की अगर बात कर ले तो कल भी जहां एक तरफ रिज़ल्ट जब आता है तो पहले जब रिज़ल्ट आता है तो उसमें माइनस में अभ्यर्थी का रिज़ल्ट होता है और जब वह दोबारा रिज़ल्ट पब्लिश होता है दूसरे फेज का तब वो बिहार सेकंड टॉपर हो जाता है। ये काफ़ी ज़्यादा आश्चर्यजनक है। लगातार एस टी ई टी मामले में धांधली की भी खबरें आ रही है। सैंतीस हज़ार वैकेंसी था और चौबीस हज़ार रिज़ल्ट हुआ था और शिक्षा मंत्री ने साफ शब्दों में कहा था कि रिज़ल्ट जिनके हुए उनको नौकरी मिलेगी। हालांकि नौकरी तो नहीं मिली, छात्र अभ्यर्थी सड़क पर प्रदर्शन करते हुए नजर आए, कभी शिक्षा मंत्री के आवास के बाहर तो कभी मुख्यमंत्री के आवास के बाहर तो कभी हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हुए नजर आए। मेरे साथ एस टी ई टी अभ्यर्थी हैं, सीधे उनसे पूछेंगे कि कल जिस तरीके से रिजल्ट आया है, इनका कहना है कि रिजल्ट में काफ़ी ज़्यादा धांधली हो रही है। कल जिस तरीके रिजल्ट आया है, कैसे इसमें धांधली?
सबसे बड़ा चीज़ कि एक नीतीश कुमार नाम का एक विद्यार्थी है जिसका पेपर वन में एक नीतीश कुमार नाम का विद्यार्थी है जिसका पेपर वन में माइनस दो नंबर आता है और पेपर टू में जो नंबर आया है लगभग एक सौ चौबीस, एक सौ तेईस पॉइंट समथिंग है। क्या यह पॉसिबल है? हम बिहार के तमाम छात्रों से पूछना चाहते हैं, जिस इंसान को नाइन टेंथ में अच्छा से पढ़ाने नहीं आएगा वो इंटरमीडिएट में कैसे पढ़ाएगा? जिस इंसान को विद्युत धारा का विद्युत धारा का एस आई मात्रक नहीं आएगा वो इंसान कैसे विद्युत धारा को एक्सप्लेन कर पाएगा? जो इंसान अच्छा से समझ नहीं पाता है, पढ़ नहीं पाता है, वो इंसान कैसे पढ़ाएगा? आप खुद सोचिए, पेपर वन में जब माइनस वन है, माइनस टू है और पेपर टू में बिहार टॉपर है, ये कभी पॉसिबल है? ये तो रूबी राय से भी बड़ा घोटाला है। S T E T S K M जो कि रूबी राय से भी बड़ा घोटाला है। हमारे मुख्यमंत्री जी, हमारे शिक्षा मंत्री जी, उनके मुझे किसी भी फैसला से किसी भी फैसला को उनको बुरा नहीं मानते हैं। हम एक ही फैसला को बुरा मानते हैं, इस तरह का अत्याचार हमारे बिहार के स्टूडेंटों के साथ क्यों किया जा रहा है? हमारे बिहार के अंदर जितनी सारी लोग स्टूडेंट हैं आज मर रहे हैं। एक तो कोविड नाइन्टीन में इतना परेशानी से ना जाने कितने सदस्यों ने अपने परिवार का को खो दिया, ना जाने कितने लोगों ने परेशान होकर अपने जान को गंवा दिया, ना जाने कितने अभ्यर्थियों ने आंदोलन करते करते अपने आप को गंवा दिया। क्या आप सरकार से यही उम्मीद लगाकर बैठे हैं? क्या हम सरकार से यही एक इच्छा लगाकर बैठे कि हम लोग को इस तरह से धोखा किया जाए, हम लोग के साथ इस तरह से छल किया जाए? एक पेपर में माइनस दो, एक पेपर में एक सौ चौबीस लगभग, ये पॉसिबल है?
सीधे Bihar second topper,
Bihar second topper, ये कभी पॉसिबल है? हम भी,
जबकि पेपर वन में माइनस में रिजल्ट था।
जबकि पेपर वन में माइनस में रिजल्ट है। और दूसरा क्वेश्चन मेरा ये भी है कि सरकार के द्वारा, आनंद किशोर सर के द्वारा या शिक्षा मंत्री के द्वारा या संजय कुमार सर जी के द्वारा जो निर्णय लिया गया, जिस टीम कमेटी को मेंबर्स को जो नोटिफिकेशन दिया गया कि आप नॉर्मलाइजेशन मुद्दा को उठाइए, जब शिक्षक पात्रता परीक्षा में निगेटिव मार्किंग का नहीं है तो आखिर निगेटिव मार्किंग कैसे हुआ?
जब सीटेट जैसा एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म पूरे देश में लागू है,
मतलब एस टी टी जो एग्जाम हुआ था उसमें नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं।
नहीं था नहीं था। आनंद किशोर सर का कहना था कि इसमें निगेटिव मार्किंग का नहीं है, लेकिन नॉर्मलाइजेशन का कैसी पद्धति है उसमें निगेटिव मार्किंग लाया गया। और निगेटिव मार्किंग लाया गया तो एक पेपर वन में माइनस दो नंबर और पेपर टू में सीधे सेकंड बिहार टॉपर। ये पॉसिबल है? ये पॉसिबल है? जो दिन दो प्लस तीन इक्वल टू पाँच नहीं जानता है वो उन्नीस का पढ़ा पढ़ा सकता है क्लास में। ये पॉसिबल है भैया?
तो आप आज तेजस्वी यादव से मुलाकात करने आए हैं,
हाँ, मुलाकात करने इसलिए आए हैं क्योंकि बिहार के बच्चों के साथ धोखाधड़ी क्यों किया जा रहा है। हम बिहार के बच्चे, ना कोई उद्योग है ना कोई रोजगार है, हम लोग क्या करें? आज हमारे बिहार के अंदर जितनी सारी समस्या उत्पन्न हो रही है उस समस्या को कैसे समाधान निकालें हम लोग? आखिर हम लोग करें तो क्या करें? एक तो इतना मेहनत से हम लोग पढ़ते हैं और पढ़ाकर अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं। एक सरकार नौ साल के ऊपर वैकेंसी लेकर आई और वैकेंसी लेकर आने के बाद इतना बड़ा हम लोग के साथ धोखा दे रहा है, आखिर क्यों? आखिर हम लोग क्या गलती किए हैं? सरकार में उनको चुन कर लाए, यही
जिम्मेदार किसे मानते हैं?
जिम्मेदार हम सरकार की कमेटी मेंबर्स को मानते हैं। सरकार की कमेटी मेंबर्स अच्छा से काम नहीं कर पा रहे हैं। सरकार काम अच्छा करना चाहती है लेकिन समाज के सरकार के कमेटी मेंबर्स हैं वो काम नहीं कर पा रहे हैं, वो अच्छा से अपने काम को नहीं पूरा करके दे पा रहे।
विपक्ष से क्या उम्मीद रखते
विपक्ष से उम्मीद यही रखते हैं कि मेरा जो मेरा जो मेरा जो मान है उस मान को रखें, आखिर सरकार से यह क्वेश्चन करें।
हैं? मतलब आप चाह रहे हैं कि तेजस्वी ट्विटर पेज पे अपने पेज,
हाँ, ट्विटर पेज पे इस क्वेश्चन को रखें, आखिर ये पेपर वन में माइनस टू हुआ कैसे और पेपर टू में एक सौ चौबीस कैसे हुआ।
तो ये थे एस टी टी अभ्यर्थी जिनका कहना था कि पेपर वन में माइनस में रिजल्ट होता है और पेपर टू में बिहार का सेकंड टॉपर नीतीश कुमार नाम का शख्स है जिनका पेपर वन में माइनस में रिजल्ट आता है और पेपर टू में सीधे एक सौ चौबीस नंबर आ जाता है और बिहार सेकंड टॉपर सीधे वो हो जाते हैं।
बिहार के सेकंड टॉपर
इसमें बहुत बड़ा धांधली की खबरें आ रही है और स्कैम है।
स्कैम है,
अब सीधे तौर पे सीधे तौर पे इनका कहना है कि कई ऐसे छात्र हैं जो सड़क पे आए दिन प्रदर्शन कर रहे हैं, अपने रिजल्ट उनका जब हो चुका है मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है।
न जाने कितने छात्रों के साथ।
लगातार एस टी टी मामला जो है वो तूल पकड़ते जा रहा है क्योंकि इसमें कई ऐसे धांधली की खबरें आ रही है। अब देखने वाली बात है कि जहाँ अभ्यर्थियों को ये मानना है कि हमें सरकार से कोई उम्मीद नहीं है, अगर उम्मीद है तो विपक्ष है, क्योंकि विपक्ष हमारी बात सुनेगा और हमारी बात को आगे तक रखेगा। अब देखने वाली बात है कि क्या तेजस्वी इनकी बातों को सुनते हैं या नहीं। इससे जुड़ी तमाम अपडेट्स Live Bihar देते रहेगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।